हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। गाइज, इस वीडियो में मैं एक bedsheet का design पेंट करके दिखाने वाली हूँ। उम्मीद है आप सबको ये design बहुत ही पसंद आएगा। और design बनाने का तरीका इतना आसान है कि यदि आपको केवल painting ब्रश चलाने आता है तो भी आप इस design को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस design को हम bomby dyeing के कपड़े पे बनाएंगे जिसका कलर पिंक है। और इस design को बनाने के लिए एक्रेलिक कलर का यूज करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो जो कलर हम इस design को बनाने में यूज किए हैं सबका नंबर और नेम दिया हुआ है। चलिए design बनाते हैं। सबसे पहले हम लीफ को बनाएंगे। लीफ को बनाने के लिए हम ग्रीन कलर लिए हैं, डीप ग्रीन कलर, और इससे आउटलाइन कर लेंगे सबसे पहले, ताकि हमारा जो पेंट है वो बाहर की तरफ ना निकले, इस तरीके से। और फिर इसे फील कर देंगे। यदि आप इस design का स्केचिंग देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। इस तरीके से पूरे लीफ को फिल कर लेंगे। यदि आपको painting नहीं भी आती है तो आप इस तरीके से आसानी से फिल कर सकते हैं। चलिए दूसरा लीफ भी इसी तरीके से फिल कर लेते हैं। अभी बरसात का मौसम है इसलिए आ, पेंट जल्दी ड्राई नहीं हो रहा है, सो साथ ही में दोनों लीफ बना लेते हैं। हाँ, ध्यान रखेंगे कि यदि पेंट ड्राई हो रहा हो, सूख रहा हो, तो पहले एक लीफ बना लेंगे फिर दूसरा लीफ बनाएंगे। साथ में ऐसे करेंगे तो फिर हमारा लीफ अच्छा नहीं बनेगा। पेंट जो कपड़े पे है वो सूखना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक अवश्य कर दीजिए ताकि मुझे भी पता चले कि कितने लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियो हम आगे अपलोड करते रहें। लीफ को फील करने के बाद इसमें वाइट कलर ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले ब्रश को कपड़े से साफ़ कर लेंगे यदि इसमें ज़्यादा ग्रीन कलर लगा हो तो, अदरवाइज ऐसे भी कर सकते हैं। फिल करने के बाद ब्रश के टिप पे थोड़ा सा वाइट कलर लेंगे और बीच से इस तरीके से लाइन कर देंगे, ऐसे घुमाते हुए लाइन करेंगे। और फिर जिधर धंसा हुआ भाग है उस साइड आ, किनारे पे भी वाइट कलर इस तरीके से ऐड करेंगे। इसी प्रकार दूसरे लीफ में भी चलिए बना लेते हैं।
एक तरफ धंसा हुआ होना चाहिए और एक तरफ उभरा हुआ होना चाहिए, इसका ध्यान रखेंगे। यानी कि बीच का लाइन थोड़ा टेढ़ा बनाएंगे और फिर धंसे हुए भाग के तरफ किनारे पे भी, आ, वाइट कलर ऐड करेंगे।
यदि आपको ये लीफ बनाने का तरीका सीखना है तो वीडियो को अंत तक देखिए और मेरा यकीन मानिए कि आप इस वीडियो को देख लिए तो इस तरीके का लीफ आप आसानी से बना लेंगे।
और फिर वाइट कलर को मिक्स करेंगे, हल्के हाथों से सेट देते हुए इस तरीके से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से मिक्स करेंगे हल्के हाथों से बिल्कुल। देखिए कितना खूबसूरत ये, अ, लीफ दिख रहा है, बेहद खूबसूरत दिखता है। इस तरीके से यदि आप लीफ बनाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। यदि आपको लगे कि वाइट कलर थोड़ा कम दिख रहा है तो आप फिर से ऐड कर सकते हैं। देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसी तरीके से दूसरे लीफ को भी बना लेंगे। फ्रेंड्स, यदि अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि मुझे भी पता है कि आपको ये तरीका बहुत पसंद आ रहा होगा। सो यदि अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबाइए बेल आइकन और बन जाइए इस प्यारे से ज्ञानलोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से, आपको painting नहीं आता है फिर भी इतना खूबसूरत आप लीफ आप बना सकते हैं। फिर भी यदि आपकी परेशानी हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके प्रश्नों का जवाब अवश्य दूंगी। सो यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपकी हेल्प करूंगी। क्योंकि मेरा उद्देश्य ये है कि जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं, जो लोग हमारे व्यूअर हैं, जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, वो painting खुद से सीख कर बनाएं, न कि वो मुझसे ख़रीदें। इसलिए हमारे चैनल पे एक बेसिक painting का सीरीज भी चल रहा है, आप उससे भी जुड़ सकते हैं और आसानी से painting सीख सकते हैं। उम्मीद है आप इस लीफ बनाने के तरीके को अच्छे से समझ गए होंगे। यदि फिर भी नहीं समझ में आया तो चलिए एक लीफ और बना लेते हैं। सबसे पहले लीफ को फील करना है। फील करते समय ध्यान में रखेंगे कि पेंट बाहर की ओर ना निकले। उसके लिए बेस्ट तरीका है कि सबसे पहले आउटलाइन कर लेंगे और उसके बाद अंदर वाले भाग को फील कर लेंगे, तो हमारा पेंट कभी भी बाहर नहीं निकलेगा।
अच्छे से फिल करने के बाद ब्रश के टिप में थोड़ा सा वाइट कलर लेंगे। ध्यान रखेंगे कि पूरे ब्रश में वाइट कलर को फैलाना नहीं है, केवल ब्रश के टिप पे लेना है इस तरीके से। और टेढ़ा लाइन बनाना है बीच में, सीधा बनाएंगे तो भी design अच्छा नहीं दिखेगा। ध्यान रखेंगे कि जो बीच का लाइन बनाएंगे वो एक तरफ उठा होना चाहिए और दूसरी तरफ धंसा हुआ होना चाहिए। धंसे हुए के तरफ क्या करेंगे कि जो, अ, धंसा हुआ भाग है उधर लीफ के अंत में यानी किनारे पे वाइट कलर इस तरीके से ऐड करेंगे और, अ, फिर उसे मिक्स कर देंगे। उभरे हुए भाग के तरफ का जो, अ, वाइट कलर है उसको ऊपर के तरफ मिक्स करेंगे, ऊपर के तरफ सेट देते हुए मिक्स करेंगे और जो किनारे पे वाइट कलर यूज किए हैं उसको नीचे के तरफ सेट देते हुए मिक्स करेंगे। इस बात का ध्यान रखेंगे तो हमारा जो लीफ होगा वो काफ़ी खूबसूरत दिखेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप इस तरीके से लीफ बनाना सीख गए होंगे। यदि आप फ्लावर मेकिंग देखना चाहते हैं तो फिर नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए, मैं जल्द ही फ्लावर मेकिंग का भी वीडियो अपलोड करूंगी। तब तक आप हमारे वीडियोस को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.